आज के Blouse Cutting Lecture में जैसे यहाँ पर ड्राफ्टिंग में समझाया है उस तरह से ड्राफ्ट होगा। यहाँ पर जो थियरी में स्टेप बाय स्टेप समझाया है उसी के अकॉर्डिंग हम मार्किंग करना शुरू करेंगे। अब हम यहाँ पर जो लिखा है वो समझते हैं। यह कोर्स बेसिक और प्रोफेशनल कटिंग को मिक्स करके बनाया हुआ है। स्पेशल नए सीखने वाले student step by step marking करके कटिंग कर सके वैसे नंबर के साथ समझाया हुआ है। यहाँ पर हम स्टैंडर्ड मेजरमेंट से समझा रहे हैं। इसके अलावा पांच अलग अलग मेजरमेंट से आपको प्रैक्टिस करना है, तभी आप ब्लाउज कटिंग को, यानी हम ये जो ड्राफ्टिंग के जरिए 36 साइज का मेजरमेंट चार्ट से आपको समझाएंगे। लेकिन ये 36 साइज के अलावा और भी पांच अलग अलग मेजरमेंट से आपको प्रैक्टिस करना है। यहाँ पर समझाया कि 28 का साइज, 30 का साइज, 32 का साइज, फिर 34, ठीक उसी तरह 40, 42 और 44, ये सभी साइज का आपको प्रैक्टिस करना है। अब आगे बढ़ते हैं तो लिखा है सबसे पहले ब्लाउज में हुक आई आगे चाहिए या पीछे चाहिए, यह नक्की करने के बाद कपड़े को इस्त्री करके काउंटर पे रखें। और कंस में लिखा है ध्यान रहे कपड़ा अपनी तरफ सीधा रखना जरूरी है, क्रॉस नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर बताया हुआ नंबर के अनुसार मार्क करना है। हम यहाँ पर ब्लाउज का जो हुक आई है वो आगे की तरफ रखेंगे, इसलिए पीछे का जो पार्ट है उसको फोल्ड पार्ट रखेंगे, यानी अपनी तरफ जो पार्ट रखेंगे उसको फोल्ड पार्ट रखना है और जो ओपन पार्ट है वो बाहर की साइड में रखना है। अब ये जो कपड़ा है उसको इस्त्री करके काउंटर पे सीधा रखना है। हम जब भी कटिंग करते हैं तब काउंटर पे ऐसा टेढ़ा कपड़ा ऐसे नहीं होना चाहिए। अब आगे का स्टेप समझते हैं, जिसमें लिखा है पहला नंबर, ब्लाउज की लंबाई का मार्क करें। ब्लाउज की मूल लंबाई में दो इंच अधिक ले, ऊपर और नीचे की तरफ स्केल से सीधा मार्क करें। अब यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया है कि मूल लंबाई जो बॉडी मेजरमेंट लिया है वो है चौदह इंच, तो इसमें दो इंच हमने ज़्यादा लिया है तो सोलह टोटल माप बना है। तो कंस में लिखा है ऊपर और नीचे का मार्जिन इसी के अंदर आ गया है। अब इसको हमें कपड़े पे मार्किंग करना है। जैसे यहाँ पर ब्लाउज का ड्राफ्ट है ठीक उसी तरह यहाँ नीचे की तरफ से हमें मार्किंग की शुरुआत करना है। सबसे पहले यहाँ पर एल शेप स्केल से आपको नीचे की ओर एक सीधा मार्किंग करना है, ये कटिंग मार्क बनता है। तो यहाँ पर एक नंबर है ब्लाउज की लंबाई, तो यहाँ पे जो 16 इंच नाप आया है उसको हम मेजरमेंट चार्ट में समझते हैं। अब यहाँ पर लिखा है ड्राफ्ट नंबर, तो एक नंबर जो लिखा है ब्लाउज लंबाई 14 plus two equal to sixteen inch cutting, यानी 16 इंच कटिंग करना है। अब यहाँ पर 16 इंच रखकर मार्क करना है और ऊपर की तरफ सीधा मार्क हो इसलिए यहाँ पर मेजर टेप से आपको एक नाप इधर लेना है और दूसरा नाप इधर एक टिक मार्क करके फिर स्केल से सीधा मार्क कर देना है।
यहाँ पर शोल्डर की तरफ ये मार्क सीधा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर हमें Shoulder Slope का मार्क भी करना है। अगर यहाँ का मार्क नीचे की तरफ आ गया या ऊपर की तरफ आ गया तो फिर यहाँ पर Shoulder Slope का जो भी मार्क करेंगे वो नाप गलत हो जाएगा और Shoulder Slope का नाप गलत होगा तो आर्मोल लंबाई का नाप भी गलत हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर हर एक पॉइंट को सावधानीपूर्वक अच्छे से मार्क करते रहना है। अब दो नंबर समझते हैं। नीचे की तरफ बैक टक्स के लिए 0.75 इंच जगह छोड़कर कमर राउंड का चौथा भाग का मार्क करें। अब इसी को ड्राफ्टिंग में समझते हैं कि यहाँ पर टू नंबर लिखा है 0.75 इंच बैक टक स्पेस। तो यहाँ पर पहले पौना इंच टक्स का मार्जिन छोड़ने के बाद फिर यहाँ से कमर राउंड का चौथा भाग का मार्क करना है। अब कमर राउंड का नाप कितना है वो मेजरमेंट चार्ट में समझते हैं। तो यहाँ पर देखें ड्राफ्ट नंबर दो नंबर, वहाँ पर लिखा है कमर राउंड 31 इंच। 31 का चार भाग करेंगे तो 7.75 चौथा भाग रेडी आएगा 0.75 इंच। अब इसके बाद कमर राउंड का चौथा भाग का नाप है 7.75 इंच, पौने आठ इंच। और यहाँ पर मार्जिन का मार्क अलग से करना है, यानी यहाँ पर हम जो मार्जिन ले रहे हैं वो डेढ़ इंच दबाव ले रहे हैं, तो उतना ही मार्क आपको करना है। अब यहाँ पर तीसरा नंबर समझते हैं। बैक टक्स का सेंटर मार्क के लिए बॉडी माप मेन चेस्ट का आठ भाग करके जो जवाब आएगा उसे घड़ी भाग से मार्क करें। बैक टक्स का सेंटर मार्क जो पहले हम बेसिक तरीके से लेते हैं कि यहाँ से टोटल जो नाप होता है वहीं से मेजर टेप को इस तरह से उठाकर जो सेंटर मार्क करते हैं वैसे यहाँ पर मार्क नहीं करना है। यहाँ पर जो समझाया है जो ओरिजिनल बॉडी मेजरमेंट लिया गया हो उसी का आठवां भाग का यहाँ पर सेंटर मार्क करना है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल भी दिया है, मेन चेस्ट बॉडी नाप है 36.50, उसका आठवां भाग किया तो जो कैलकुलेट करने पर आंसर आया है 4.56। तो यहाँ पर मैंने काउंस में समझाया है कि साढ़े चार और एक पॉइंट यहाँ पर हमें नाप लेना है। तो इसको पहले ड्राफ्टिंग में देखें। यहाँ पर तीन नंबर है बैक टक सेंटर मार्क। पूरा यहाँ से जो फोल्ड पार्ट है वहीं से ये नाप को लेना है। जैसे यहाँ पर है साढ़े चार और एक पॉइंट, लेकिन ध्यान रहे यहाँ पर बैक टक्स की अभी जो लंबाई है वो बाद में की जाएगी। फिलहाल हम यहाँ पर सिर्फ सेंटर मार्क कर रहे हैं। सेंटर मार्क के लिए यहाँ पर साढ़े चार और एक पॉइंट नाप आया है, उसको इसी तरह से घड़ी भाग से मार्क करना है और थोड़े दूर के अंतर पर एक और मार्क कर लीजिए और यहाँ पर एक सीधा मार्क करना है। अब यहाँ पर आगे लिखा है, अब यह सेंटर मार्क के दोनों तरफ 0.75 इंच का आधा करके मार्क करें। तो उसमें लिखा है एपेक्स पॉइंट की लाइन का मार्क होने के बाद ऊपर की तरफ बैक टक्स पॉइंट का मार्क किया जाएगा। जब एपेक्स पॉइंट का नाप होगा 11 नंबर वाला, उसके बाद यहाँ पे पॉइंट का नाप बनेगा। तब तक के लिए यहाँ पर एक सीधा ही मार्क करना है। अब यहाँ पर ये जो पौना इंच नाप है उसका आधा करेंगे तो 0.25 एंड 1 पॉइंट इसका नाप बनेगा। तो वो मार्क को यहाँ पर थोड़े अंतर की ऊपर आपको मार्क करना है।
जहाँ पर हम बेसिक कटिंग में एक इंच का टक्स लेते हैं वहाँ पर अब हमें चेंज करना है, 0.75 इंच का ही मात्र टक्स लेना है। किसी किसी नाप में आधा इंच तक का नाप लेना पड़ सकता है, लेकिन पौना इंच से ज़्यादा नाप हमें नहीं लेना है। अब चार नंबर में समझते हैं। इसमें लिखा है ब्लाउज सिलाई करने के बाद साइड में कोना ना आए, इसलिए साइड में इस प्रकार से कटिंग करना है। और यह भी लिखा है कि यह अनिवार्य नहीं है, उसको पहले ड्राफ्टिंग में समझते हैं। तो यहाँ पर चार नंबर पे है साइड का शेप। टक्स लगने के बाद यहाँ पर जिस प्रकार से ये कोना नीचे की तरफ जा रहा है वैसा ना आए, इसलिए यहाँ पर इस प्रकार से पहले कटिंग करना होता है। अगर इस प्रकार का शेप देके यहाँ पर कटिंग करते हैं तो यहाँ पर देखें टक्स लगने के बाद ये पूरा सीधा मार्क बन जाता है। तो इसलिए यहाँ पर हमें इस प्रकार का शेप करना है। अब ये शेप कितना करना है वो समझते हैं। 0.75 इंच बैक टक्स का जो आधा नाप होता है, जो 0.25 एंड 1 पॉइंट है, वही यहाँ पर मार्क कर देना है। और इसी मार्क के साथ यहाँ पर नीचे वाला कटिंग करने वाला पॉइंट से इसे मिला देना है। अब इस प्रकार का मार्क होने के बाद हम आगे का पॉइंट समझते हैं। पाँच नंबर में लिखा है ऊपर की तरफ पीछे का शोल्डर का रेडी और मार्जिन मार्क करें और मार्जिन मार्क के नीचे थोड़ा सा सीधा मार्क करें। तो ड्राफ्टिंग में समझते हैं। यहाँ पर है पाँच नंबर, यहाँ पर समझाया गया है कि ये पीछे का शोल्डर का रेडी मार्क करना है और फिर मार्जिन के लिए अलग मार्क करना है और उसी को हमें यहाँ पर एक मार्क करके यहाँ पर एक सीधा मार्क कर देना है। अब हम मेजरमेंट चार्ट में समझते हैं इसका जो नाप है। तो ड्राफ्ट नंबर है पाँच, उसमें लिखा है पीछे का शोल्डर पंद्रह इंच है। अब उसका आधा करेंगे तो साढ़े सात इंच रेडी होगा। तो पंद्रह का आधा साढ़े सात इंच और उसके बाद है zero point two five and one point margin. तो यहाँ पर zero point two five and one point margin लेना है। जब हम बाजू लगाने के लिए सिलाई का जो दबाव लेते हैं वो हम zero point two five and one point का ही दबाव लेते हैं। अब हम कपड़े पर इसका मार्क करेंगे। तो पीछे का शोल्डर है पंद्रह, उसका आधा यानी घड़ी भाग लिखा हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग ये घड़ी भाग है। अब साढ़े सात रेडी, तो ये साढ़े सात पे मार्क कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पर लिखा है zero point two five and one point margin, तो यहाँ पर हमें zero point two five and one point का ये मार्क कर देना है। अब यहाँ पर जितना ये जो नाप आया है उतना ही नाप को थोड़ा नीचे की ओर मार्क कर देना है। अब ये जो लाइन बनी है वहीं पर हमें एक सीधा मार्क कर देना है। अब ड्राफ्टिंग में भी देखें तो यहाँ पर ये जो रेडी मार्क किया है वो थोड़ा सा ही मार्क है, नीचे की तरफ यहाँ पर डबल लाइन नहीं किया है। वैसे ही आपको जब भी मार्क करे तो जो कटिंग करने वाली जो लाइन है वही एक ही लाइन करना है। यहाँ पर स्टिचिंग का जो लाइन है उसका दूसरा लाइन नहीं करना है।
अब थियरी में आगे का नंबर समझते हैं, छः नंबर, उसमें लिखा है नेक ब्रॉडनेस का मार्क करें, घड़ी भाग से यह मार्क करना है। कंस में लिखा है बॉडी माप अपर चेस्ट का बारह भाग करके जो जवाब आता है वही नेक ब्रॉडनेस का मार्क बनता है। जो मेजरमेंट चार्ट में समझते हैं, अपर चेस्ट बॉडी नाप है पैंतीस इंच, तो पैंतीस का बारह भाग करेंगे तो जवाब आएगा टू पॉइंट नाइन्टी वन, यानी two point seven five and one point हमें इसका नाप लेना है। तो यहाँ पर लिखा है छः नंबर, तो देखिए यहाँ पर तीन में एक पॉइंट कम ये मार्क कर देना है। अब यहाँ पर जो लाइन किया है वैसे ही इस तरह से नाप के आपको सीधा मार्क कर देना है। हमने नेक ब्रॉडनेस के लिए यहाँ पर एक पेज भी बनाया है जिसमें ऑलरेडी जो भी नाप आता है पच्चीस से लेकर पचास तक जो डिवाइड किया हुआ है, हमें मेजर टेप की भाषा में क्या समझना है वो भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। आप कहीं पर कंफ्यूजन ना हो इसलिए हमने यहाँ पर इस तरह का ड्राफ्टिंग बनाया है। अगर आप ये ब्लाउज़ का पूरा ये जो थियरी लिखा हुआ है वो आप परचेस करते हैं तो आपका जो सीखना है वो एकदम आसान हो जाएगा और आपको कुछ भी नोट बनाने की आवश्यकता नहीं रहेगी। और साथ में जैसे यहाँ पर हिंदी में लिखा है तो पीछे का जो पेज है वो यहाँ पर हमने प्लेन रखा है ताकि आपकी कोई प्रादेशिक भाषा है तो यहाँ पर भी आप अपनी भाषा में भी इसका अनुवाद करके लिख सकते हैं। यहाँ पर हमको जितना समझ में आया हमने हिंदी भाषा और इंग्लिश भाषा और गुजराती भाषा में इसका अनुवाद करके ड्राफ्टिंग तैयार किया है ताकि आप लोग बहुत आसान तरीके से ये पूरा कोर्स कर सके और अच्छे से अच्छा सीख सके। अब हम आगे का पॉइंट समझेंगे जो सात नंबर है, उसमें लिखा है Shoulder Slope का मार्क करें। शोल्डर का सीधा मार्क की लाइन पर पीछे का शोल्डर का रेडी मार्क के नीचे थोड़ा सीधा मार्क करके Shoulder Slope का मार्क करें। कंस में लिखा है शोल्डर का मार्जिन मार्क से Shoulder Slope का मार्क नहीं करना है। और लास्ट में लिखा है अब नेक ब्रॉडनेस से पीछे का शोल्डर का रेडी मार्क को मिलाते हुए क्रॉस में यह मार्क करें। तो ड्राफ्टिंग में समझते हैं कि यहाँ पर है सात नंबर Shoulder Slope का ये जो कटिंग मार्क, और यहाँ पे भी Shoulder Slope का ये जो नाप बनता है रेडी Shoulder Slope, और बाहर की तरफ लिखा है शोल्डर कटिंग मार्क। अब हमें Shoulder Slope का मार्क कहाँ पर करना है वो समझना है। तो जैसे हम अपनी बॉडी पर जो नाप लेते हैं Shoulder Slope का, तो वो एक पक्का नाप होता है। तो इसका मतलब यही होता है कि यहाँ पर जो हमारा शोल्डर का रेडी नाप है साढ़े सात इंच, तो साढ़े सात इंच पर हमें Shoulder Slope का मार्क करना है। तो यहाँ पर डाप नंबर सात में लिखा है shoulder slope one and one point, यानी एक इंच और एक पॉइंट। अब ये एक इंच और एक पॉइंट का मार्क कहाँ पर करना है, जहाँ पर शोल्डर का रेडी नाप आया हो वहीं पर, यानी बाहर की तरफ जो शोल्डर का कटिंग मार्क है वहाँ से एक इंच और एक पॉइंट जो भी आपका Shoulder Slope हो वो मार्क नहीं करना है। इसलिए यहाँ पर हमने साफ शब्द में लिखा है कि शोल्डर का मार्जिन मार्क से शोल्डर स्लोप का मार्क नहीं करना है। जो जो पॉइंट हम समझा रहे उस सभी पॉइंट को आपको ध्यान से समझना है और सीखते रहना है। आप जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। जिस तरह से हम धीरे धीरे स्लो भाषा में समझा रहे वैसे ही आपको समझना है, तभी आपको सीखना एक ही बार होगा और ये फाइनल सीखना हो जाएगा। फिर आपको डिजाइन पैटर्न यही बनाना बाकी रह जाएगा। इसलिए यहाँ पर हम जो भी समझा रहे हैं वो स्लो भाषा में जैसे भी समझा रहे उसी को एक्सेप्ट करके आपको सीखते रहना है। अब जैसे यहाँ पर लास्ट में लिखा है, अब नेक ब्रॉडनेस से पीछे का शोल्डर का रेडी मार्क को मिलाते हुए क्रॉस में यह मार्क करें। ड्राफ्टिंग में समझते हैं ये जो नेक ब्रॉडनेस का पॉइंट है वहीं से मिलाते हुए इसे मार्क करना है। तो यहाँ पर भी हमें मार्क करना है। अब यहाँ पर आठ नंबर का जो नाप है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। यहाँ पर हमने जितने पॉइंट का प्रैक्टिस समझाया है उतने ही पॉइंट का आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।